इंदर मेगवाल बच्चे की हत्या हुई जालावर के अंदर और उसकी लास को नौचने के लिए हजारों प्रकार के गिद्द पहुँच गए और उस बच्चे के नरम मास को नौच नौच कर खा लिया और सब खाकर दावत तुड़ा कर निकल गए अब अगले किसी बच्चे की अगले किसी महिला की अगले किसी नर की अगले किसी समण समाज के आदमी की इन गिद्दों को लास का इंतिजार है पहले भी मैंने कैई वीडियो बनाई है और आगे भी लगता है बहुत सारी वीडियो बनानी पड़ेंगी क्योंकि आपको समझ में नहीं आ रहा है इंदर मेगवाल जो बच्चा मारा गया वो एक मिट्टी के मठके से पानी पीने के एक मानसिक गुलामी के अपराद के कारण मारा गया उस मिट्टी के घड़े को किसी ने मिट्टी को पैरों से रोंदा होगा किसी समझ ने उसको मिट्टी खोद कर बनाया होगा उस मिट्टी में उसका थूक, उसका पिसाब हो सकता है, उसकी टटी भी मिक्स हो गई हो, वो घड़ा तब बना होगा, उसके बच्चे भी हो सकता है, किसी ने उसके टटी पिसाब कर दिया हो उस मिट्टी में, और मिट्टी में मिल गया हो, उसके बाद वो घड़ा या मट्का बना होगा पर जैसे ही वो बजार में आया और विका उसके बाद उस मटके की सारी चीजें बदल गई अगर वो मटका किसी समण के पास गया तो समण का हो गया और किसी वमल के पास गया तो वमल का हो गया अब अगर वमल का मटका है तो उसमेंसे समण छू नहीं सकता अगर छूएगा या पानी पिएगा तो मारा जाएगा बेसक वो मटका उसके बाप ने बनाया है बेसक वो मटका उसके किसी समण भाई ने बनाया है ऐसा सिश्टम भारत में पिछले 400-500 साल से ही है इससे पहले किसी भी इत्यास में, किसी बुद्ध के इत्यास में, किसी जैन के इत्यास में या किसी चंद्रकुप्त मौरेया या समराट असोक के इत्यास में या उनके लेखों में कहीं नहीं मिलता कि कहीं किसी की हिम्मत हुई हो जो समण को पानी पीने पे उठा ले या मारे या पीटे बलकर समण ही तने ज़्यादा पावर्फल होते थे क्योंकि वो इखटे थे कि वमन की हिम्मत नहीं होती थी कि उनकी तरफ आँख पी उठाए वमन हमेसा उस इत्यास काल में याचक रहे हैं मांगने वाले रहे हैं कि पूरा का पूरा इत्यास वमनों का रूर समणों का पूरा का पूरा भरा पड़ा है जिसमें समण की गिलोरी समण का गारब, समण का गौरब बहुत उचाईयों पर रहा है चुकि चीजे बदलती देती हैं समणों का संग तूट गया तो तूट कर 6,743 टुकड़ों में बिखर गया समणों का इत्यास की जानकारी नहीं रही उनकी पड़ाई लिखाई बंद हो गई उन्हें अपना गौरब शाली इत्यास का याद दे रहा कभी वो समराठ गुप्त के समराठ असोक के चंदगुप्त मौरय के कभी वनसज रहे हैं कभी वो बुद्ध के वनसज रहे हैं इसलिए ये सारी बातें उनको हो रही है तो बहुत सारे जो लोग हैं नेता टाइप के लीदर टाइप के जिनको गिद्ध कहना ज्यादा उचित होगा ये सारे के सारे जब भी कोई घटा करम होता है जब भी कोई लहास किरती है और लहास अगर ऐसी गिरी हो के छोटा बच्चा हो, मासुम बच्चा हो और पानी के उपर मारा गया हो और मटके के पानी के उपर मारा गया हो तो तुरंत ही मैच कर जाता है बावा साब अम्बेट करके मटके के पानी से क्योंकि बावा साब अम्बेट करको भी मटके का पानी पीने के नहीं दिया गया उस समय बड़ादा के अंदर तो इस टोरी में दम हो जाता है और जब इस टोरी में दम हो जाता है जब खुशी का माहूल हो और शोक का माहूल हो दुख का वातरवन हो या सुखी का वातरवन हो शादी बया हो या कहीं कोई मिर्टु संसकार हो या मौत हो या मातम हो तो आध भी बोलते नहीं है उन परिवार के लोग भी नहीं बोलते आसपास के लोग भी नहीं बोलते क्योंक उस समय जो भाव होते हैं उस समय जो मन में वेदनाय होती हैmos चाहिए वो सुखद रहें चाहिए दुखद दुखद बहुत ज्यादा ऊपर के लेवल से ज्यादा होती है इसलिए वहाँ कुछ भी कहना एक तरह से अपने आपको ही पटने का नियोता देना है पर जब वो वेदनाय सांथ हो जाती है जब भावनाय सांथ हो जाती है तो बात करनी चाहिए इंदर मेगवाल के मामले में सारे नेता दोड़ पड़े सारे राजनितिक लोग दोड़ पड़े सारे सामाजिक कारेकता दोड़ पड़े यहां तक कि जो धमका काम करते थे वो भी दोड़ पड़े और वहां के आसपास के सब लोग अपना मोबाइल लेकर अपना कैमरा लेकर अपने भाशन लेकर और जबर जस्ती उसके घर पहुंचे घूम घूम कर पहुंचे पुलिस ने रोका तो पांच-पांच किलोमेटर दूर जाके मिले सिर्फ इसलिए ताकि समाज में ये मैसेज जाए के देखो हम यहां आए हैं हमने यहां इंदर मेगवाल की हत्या के ओपर रोज प्रकट किया है पर कैसा रोज प्रकट करते हो कैसे वहां हत्या में आते हो अगर किसी समण भाई की हत्या में आये हो सारे समण हो तो अपना अपना बैनर अपनी अपनी पोस्ट अपना अपना भाशन अपने अपनी लोग अपने अपने दल अपने अपनी संस्ता अपनी अपने संठन अपने अपने समूग के साथ आते हो तो समाज में क्या मेसिज जाता है समाज में मेसिज जाता है कि जो बच्चा मरा है उसके जो पैरोकार है उसके जो पीछे खड़े उसके जो पूरे समाज के सरमाएदार लोग हैं जो पड़े लोग हैं वो टुकडों में बठे हुए हैं, वो अलग-अलग हैं और अलग-अलग लोगों की शक्ती बहुत कम होती हैं। सरकारों को ये पता होता है कि ऐसे आंदोलन टेंपरेरी होते हैं, छणिक होते हैं, एक दिन में, दो दिन में, पांस दिन में, दस दिन में खतम हो जाएंगे, क्योंकि इन लोगों के पास में एक सामुईक ऐसा सिश्टम नहीं है, कि वो आंदोलन को एक साल या दो साल तक और वो संग यहां होता, और साइञे लोग उस संग में होते, तो यह घटना ही नहीं घटती, क्योंकि पहले भी कभी किसी घटना का कहीं कोई जिक्र नहीं है, ना पहले जातियाँ थी, ना पहले समडों के साथ कोई अत्याच्यार होता और अगर इत्यास की माने तो समण के सामने वमण याचक रहते थे, इसलिए याचक से साथ कुछ अगर समण करना चाहें तो कर सकते हैं, उसकी याचना पर बात माने या ना माने, उसको कुछ खाना दें या ना दें, पर समणों का कहीं कोई किसी के उपर दवाब नहीं था, य जितने भी लोग जब हत्या होती है, तो हत्या का अंतियार करते हैं, जैसे गिद्ध मास का अंतियार करते हैं, पिछले कुछ सालों का टेंड अगर आप उठा के देखेंगे, चाहे वो हात्रस की घटना है, चाहे वो तडवी की घटना है, चाहे वो राहस्थान में मूछों की घटना है चाहे वो कहीं की भी घटना है जिस घटना में हाइट लाइट हो जाती है या जो घटना एक तरह से मीडिया की वैसे उजागर हो जाती है या जिसका प्रचार प्रसार ज्यादा होता है उस घटना पे सारे नेता पहुंच जाते हैं अपना अपना हिस्सा लेने के लिए अपनी अपनी मूच्छों पर ताफ देने के लिए अपने अपने बाशन देने के लिए और बहुत सारे नेता तो बागएदा पुलिस को सुचित करके जाते हैं ताकि पुलिस उनको वहाँ जाने ना दे उन उनको इखटा करके जगे जगे जिले मुख्यालों पर अपना ग्यापन या धन्ना या प्रिस्न देते हैं ये एक रिवायत सी है प्रमपरासी बना दी है इसके परणाम अच्छे आने की बजाए और खरावाते हैं क्योंकि कुछ दिन बाद इन गिद्धों को और लहास मिल जा है कि उस समय ये लोग क्या करते हैं उस समय सारे लोग सारे नेता सारे संग्ठन जो लासों पर जाकर दावत उड़ाते हैं उस समय ये बिल्कुल अलग-लग रहते हैं इनके अलग-अलग धन्य प्रसन होते हैं इनकी अलग-अलग सम्मिलन होते हैं इनकी अलग-अलग चंदे आना जाना होता है और सारा कुछ जितना भी यह होता है कोई कमा कर नहीं लाता ये सारा का सारा समाज से चंदा बटोते हैं पर उस एक लहाज से और दूसरी लहाज के गरने के बीच के समय में ये कभी भी ये नहीं सोचते अरे भाई हमारे बच्चे की लास गिरी हमारा बच्चा मारा गया तो अब हमको इखटा हो जाना चाहिए और इखटा होके ये मैसेज देना चाहिए पूरे के पूरे समाज को पूरे भारत को कि अब हम इखटे हैं अगर अब हमारे किसी बच्चे की लास गरी तो हम एक साथ जाएंगे तो हो सकता है कि फिर किसी बच्चे की लास गरी ना और ये गारंटी है कि जो लोग इखटे होते हैं जो संग में होते हैं उनके बच्चे नहीं मारे जाते अगर आपको यकिन नहीं है तो आप दूसरे समुदाओं के बच् चुँनकि Giurgi 타- उनका नहीं करतें क्योंकि प्रिदर्षन ध्रपने नहीं करतें और वह चांती में पूरी ताकत लगाती हैं करते हैं दिनराथ अपने हुझा बूतलव कुछ मिलता है, जहां पर्सार, परसिदध्री मिले जहां किसी board का member बन जाए, जहां किसी सत्ता में, राज में, दलाली मिल जाए जहां वो कह सके गौवर्मेंट को को देखो हमने यह आंदलन दबा दिया तो हमको यह मिला, जहां जो पीडित है उससे समझोता कराने का कुछ सुरे मिल जाए, कुछ पैसा मिल जाए कुछ समझवता कराने की कुछ आमदा नहीं मिल जाए वहां जाते हैं जिन केसों का प्रचार प्रसाब नहीं होता जिन को मीडिया नहीं उटाता उनमें ये नहीं जाते इसलिए ऐसे मौके के इंद्यार में रहते हैं कि जब कहीं लोगों की निगा में कोई केस आ जाए और वहाँ जाके ये कहें कि देखो हम भी यहाँ आए हैं पर एक लहाज से और दूसरी लहाज के गिरने के बीच के समय को ये कभी भी इखटा होने में या ये सोचने में नहीं लगाते कि पहली बारी लास क्यों गिरी हम महार लग लग गए तो उसका नुकसान ज़ादा हुआ या फाइदा ज़ादा हुआ अभी हमारे पास समय है तो हम एक सम्मिलन कर लें एक समीती बला लें इन सब को बला लें कि आज से पूरा समण समाज एक ही है और पूरा समण समाज जहां भी जाएगा एक साथ जाएगा और कम से कम दुख में तो एक साथ जाएगा अरे सुख में तुम अलग लग रह लो कोई दिक्कत नहीं होती है पर दुख में तो कम से कम एक साथ जाओ अच्छा तो रहे कि सुख में भी एक साथ रहो और दुख में भी एक साथ रहो जो सुख में एक साथ रहते हैं उनके घर दुख नहीं आता और जो खाली दुख में एक साथ रहते हैं उनके घर दुख आता रहता है इसलिए सुख में साथ रहने के लिए जो time होता है ये जो समय होता है इन गिद्धों को इतनी अकल नहीं है कि एक साथ मिले इनके ego इनके एहम और क्याई बार तो मुझे लगता है कि ये competent ही नहीं है इनमें संग में जुड़ने की या संग के साथ चलने की या संग के साथ रहने की अकल ही नहीं है इसा कारण में बताता हूँ आपको पिछले दिनों कई लोगों से मेरी बात हुई उन्हों ने कहा जी कि हम एक synergy बना रहे है synergy synergy अंग्रेजी का word है synergy का मतलब है एक तरह से जो समन्वे होता है यानि coordination संग्ठनों का समन्वे बना रहे हैं समन्वे ताल मिल बना रहे हैं हम सारे संग्ठनों को इखटा कर रहे हैं और हम यह कह रहे हैं कि देखो संग्ठन तुम्हारी आइडेंटिटी यानि तुम्हारी पहचान एक साथ रहेगी तुम्हारी साथ रहेगी बस एकटे होके ताल मिल करके काम बना है यानि संग्ठन अलग लग रहेंगे ताल मिल करके एक साथ होना है ये सब्द देखने में अच्छा लग सकता है इ सरकार टूट जाती है और वो दल अपने अपने घर चले जाते हैं इससे पबलिक का बहुत नुक्सान होता है पबलिक जो सहुख देती है वो दो दल मिलते हैं उन दोनों दलों को देती है उनके मिलने को देती है पर वो दल मालिक रहते हैं वो पबलिक की भावना को नहीं समझ ही नुपसान synergy में यह हजारों परकाल को संख्डन है को ughटा कर के तामिल बनाने में है क्योंकि यह सब कुछ को इससको डिया क्यों कि उसом को चलाने के लिए तो यह बहुत जल्दी छिन्विन हो जाते हैं पूर मैं भी बहुत सारे ऐसे एक्सपरिमेंट फेल हुए जब दो चार पांच लोगों ने सिनर्जी के नाम पर या कॉडिनियेशन के नाम पर समनेपे के नाम पर आपसमें मिलने का सोचा है पर इससे भी जो अच्छा एक अगर सामाजिक हैं तो सबको एक साथ आना चाहिए अगर वो वालिंटर फोर्स के हैं तो उन सब लड़कों को वालिंटर फोर्स वालों को चाहें वो बीबी एफ है चाहें संता सेंग दल है चाहें कोई आर्मी है कोई सेना है कुछ भी है जो लड़कों ने बना रखी है वो एक साथ आनी चाहिए, चाहें राजनीतिक दल हैं, वो सब एक साथ आने चाहिए, और एक ही नाम से आने चाहिए, उनका समन में नहीं होना चाहिए, उनका मरजर होना चाहिए, उनका विले करण होने से समाज को फाइदा होगा, क्योंकि उसमें अगर दो-चार लोग अपनी च नेता चाहेगा भी लूग 69 पर संक्चन संक्ट कोई जुड़े हैं उनकी अडेंटी लग लग रहे हैं उनके नाम लग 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 रहें तो नेता जब चाहे जब लोगों के साथ धोगा कर सकता है और अलग क्यों चलता है आप अगर नेताओं को कहेंगे कि इखटे हो जाईए और विलेकरन करिए तो इनको करना पड़ेगा ये नहीं करेंगे तो आपके हाथ में इनको रोकने की ताकत है दो तरीके हैं बावा साब ने कहीं डंडा उठाने के लिए मना नहीं किया है बावा साब ने खुद छड़ी उठाई है पर मैं नहीं कहूंगा कि जो बावा साब ने कहा या बावा साब नहीं कहा आप उसको कहें इसका और डेमोकरिक तरीका भी है इसका डेमोकरिक तरीका ये है कि आप उनको सहयो करना बंद करने उनके साथ खड़े होना बंद कर दें, उनकी मीटिंग में जाना बंद कर दें और उनको पैसा देना बंद कर दें पैसा देंगे जब मर्जर करोगे तब पैसा देंगे जब इखटे होके आओगे तब पैसा देंगे जब विलेकरण करोगे तब अगर धम्मिक संकन है, तो धम्म के अलगलग टुक्ड़े नहीं हो सकते सबको एक आना पड़ेगा और समणों की अगर राजनिती है, तो राजनितिक लोगों को एक आना पड़ेगा एक जीगे खटा होना पड़ेगा कैसे होते हैं, यह तुमारा काम है नेता तुम सब हो, हम नहीं हैं, पर आना पड़ेगा, तो मैं सभी जितने भी लोग हैं, समण समाज के, जितने भी लोग हैं, जितने भी समण हैं, या समणा हैं, समणी हैं, मैं उनसे बहुत नम्र सब्दों में ये समझाने की कोशित वर निविदन करूँगा, कि अगर आपको अपने बच्चे बचाने हैं आपके बच्चे की लास ना गिरे अगला बच्चा आपका ना हो अगला इंदर मेगवाल आपका ना हो अगला बच्चा आपका ना मारा जाए तो आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है सिर्फ आपको सबको ये कहना है कि इखटे हो जाओ वो ले करन करो, मर्जर करो अगर इखटे नहीं होते हो तो हमारे पास मताओ ना हम चंदा देंगे ना हम तुम्हारी मीटिंग में आएंगे ना हम तुम्हारी पोश्ट को आगे बढ़ाएंगे और ना हम तुम्हारी साथ खड़े होंगे, चाहे हमें कुछ भी हो जाए क्योंकि इखटे रहे के ही हम बचेंगे, अलग-अलग रहने से सारे मारे जाएंगे अजब सारे मारे ही जा जाने है तो फिर कम से कम एक कोशिश इस बात ही कर लें जो पूर्बजों ने की थी समढ़ संग और संग मनाने की संग मेरेने की, क्योंकि संग जो है वो भारत का सबसे पुराना संग हमारा संग है, जो बुद्ध से भी पहले चलता था, और जब तक संग रहा, तब तक हमारे बच्चे नहीं मारे गए और जब संग चला गया तो हमारे बच्चे मारे गए ये ठीक ऐसे है जैसे जंगल में हिरनों का जो जुंड रहता है एक साथ उनका कोई नेता नहीं होता पर वो सुरक्षित होते हैं वो पड़े लिखे नहीं होते पर वो सुरक्षित होते हैं वो कोई अफसर संग से बाहर निकल जाता है चाएं वो कितना है उचल पूद मचाता रहे उसको आकर शेर धबोच लेते हैं और सेर भी जुन्ड में रहते हैं संग में रहते हैं क्योंकि शेर अगरकेला घुमेगा तो जुन्ड कुत्तो का संग उसको फार देगा इसलिए शेर भी सारे सारे संग में रहते हैं बेसक आप शेर हो पर आपको संग में रहना है जो शेर संग में नहीं जैते उनका शिकार हो जाता है कुत्तों का जुंड मिलेकों को शिकार कर देता है इसलिए कहा है बुद्धने और कहा है बावा साब ने संग हे सत्थी और बावा साथ ने 1927 में समता समा संग बना के दिया और बुद्ध ने कहा संग सरणनंग अच्छामी और महापुरसों ने कहा संग में रहो, संग संग रहो सादू संगत करो, संग में रहना है तो संग में ही आना पड़ेगा आपको मिना संग के गती नहीं है हमारे इंदर मेगवाल मारे जाएंगे अगर हम इन नेताओं के भरोसे रहेंगे नेताओं को पैसा देंगे जब नेता इखटे होके आएंगे तब नेताओं पर भरोसा करेंगे जब नेता इखटे होके आएंगे तब धबमिक लोग जितने भी हैं, उन पर भरुसा करेंगे, जब इखटे होके आएंगे तब इखटा होना पड़ेगा, जैसे पहले इखटे थे, जो इखटे हैं, वो हमेशा जीतते हैं, दूसरे जो लोग हैं, उनको देखिए, कि उनके कितने कितने संग बने हैं, जो उनके हमार मनना है मर्जी आपकी धन्यवाद